आज हम बनाएँगे cheesy potato nuggets जो कि बाहर से बहुत ही क्रंची, अंदर से चीज़ी और सॉफ्ट है। आज हम इसको हार्ट शेप में प्रिपेयर करेंगे, जो कि दिखने में बहुत ही सुंदर है। जिसके लिए भी आप इसे प्रिपेयर करें, वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। पार्टी के लिए, फ़ंक्शन के लिए या फिर evening snacks के लिए भी आप इसे प्रिपेयर कर सकते हैं। इसे बनाना बहुत ईजी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel Sony's kitchen, जहां पर आप देखेंगे अपने मनपसंद की स्वादिष्ट रेसिपीज़। तो देर किस बात की, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। वीडियो देखने के बाद आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। Potato nuggets बनाने के लिए हमें चाहिए पाँच मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। आलू में थोड़े से नमक डालकर उबाल ले। आलू ठंडा हो जाने के बाद छिलका निकाल करके हमें इसे ले लेना है। अब हम ये उबले हुए आलू को एक बड़ी वाली बोल में लेंगे। अब हम मसलते हुए हाथ से आलू को एक डो जैसा बनाएँगे, एकदम चिकना कर लेंगे। अब ये आलू को मसलते हुए अच्छा सा एक डो बन चुका है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच कटी हुई धनिया पत्ता, आधी छोटी चम्मच काली मिरी का पाउडर, एक छोटा चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स। ये होममेड चिली फ्लेक्स है दोस्तों, आपको अगर इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट ज़रूर करें। मिक्स हर्ब्स में डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा कप मोज़रेला चीज़। मैं यहाँ पे मोज़रेला चीज़ ले रही हूँ, आप चाहे तो प्रोसेस चीज़ भी ले सकते हैं। कुछ इस तरह की प्रोसेस चीज़ आती है, आप ये भी ले सकते हैं। दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमारा ये डो प्रिपेयर हो चुका है, इसे हम शेप दे देंगे। अब हम इसे एक चॉपिंग बोर्ड पर ले लेंगे और इस तरह से एक रोल बनाएंगे। हमें अभी इसे ट्रायंगल शेप में शेप देना है। आप चाहे तो इसे ट्रायंगल शेप में कट कर सकते हैं, स्क्वायर शेप की कट कर सकते हैं या फिर गोल गोल कट कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी। मैं इसे हार्ट शेप में बना रही हूँ ताकि दिखने में ये थोड़ी सी अट्रैक्टिव लगे। तो इसे पहले हम इस तरह से ट्रायंगल शेप दे देंगे। इस समय आप चाहे तो इसे थोड़ी देर फ्रीज में रख दें ताकि काटने में आसानी हो। अब हम एक धार वाला चाकू ले लेंगे और पतले पतले पीसेस में कट कर लेंगे। आप अगर इसे पाँच मिनट के लिए फ्रीज में रख देते हैं तो फिर तो इसे काटना और आसान हो जाता है। अब हम इसमें से एक एक पीस उठाएंगे और इस तरह से बीच में हल्का सा दबाव देते हुए हार्ट शेप में इसे रेडी करेंगे। अगर आप इस तरह से हार्ट शेप नहीं देना चाहते हैं तो जैसे कि मैंने पहले भी बताया है, आप इसी तरीके से ट्रायंगल शेप में इसको बना सकते हैं। ये देखिए, अब हम इन्हें एक प्लेट में ले लेंगे। बाकी बचे हुए डो को भी इसी तरीके से शेप दे देंगे। फिर हम इसे 10 मिनट के लिए फ्रीज में रख देंगे।
अब हम एक बाउल में लेंगे दो बड़े चम्मच मैदा, दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर या फिर अरारोट भी ले सकते हैं। स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे। एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिरी का पाउडर और एक चौथाई कप पानी डालकर एक घोल रेडी करेंगे। लम्प्स नहीं पड़नी चाहिए, अच्छे से इसे मिक्स करें। घोल बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। अब हम इस घोल को नगेट्स को डिप करने के लिए यूज़ करेंगे। तो इसे अब हम साइड में रखते हैं। नगेट्स के ऊपर क्रंचीनेस लाने के लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ बारीक सेवई। इसे हम तोड़ करके एकदम चूरा बना लेंगे हाथ से इस तरीके से। ये बहुत ईजीली मार्केट में मिल जाती है और हर घर में अवेलेबल होती है। अगर आपके पास ये सेवई नहीं है तो आप ब्रेड क्रम्स भी ले सकते हैं। अब हम नगेट्स को फ्राई करने के प्रोसेस पे चलते हैं। Potato Nuggets को 10 मिनट फ्रीज में रखने के बाद ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है और अपने शेप को अच्छे से पकड़ लिया है। अब हम जो घोल बना कर रखे हैं उसमें इस नगेट को डाल करके अच्छे से कोट कर लेंगे और फोक की मदद से बहुत ही हल्के हाथ से उठाते हुए क्रम में डाल देंगे। सेवई के क्रम को इसके ऊपर अच्छे से कोट करेंगे। इसमें जो भी मॉइस्चर होगा सेवई की क्रम ऑब्जर्व कर लेगा और फ्राई करने के बाद एक बहुत ही अच्छी क्रिस्पीनेस आएगी। इस तरह से क्रम को कोट करके आप इसे स्टोर करके फ्रीज़र में भी रख सकते हैं, जब चाहे तब फ्राई करके खा सकते हैं। बाकी बचे हुए नगेट्स को भी हम इसी तरीके से डिप में डालेंगे, फिर सेवई के क्रम से कोट कर लेंगे। चलिए अब हम ये नगेट्स को फ्राई करते हैं। यहाँ पर मैंने तेल भी गर्म कर ली है। हाई फ्लेम पे नगेट्स को फ्राई करेंगे क्योंकि हम ये नगेट्स को उबले हुए आलू से बना रहे हैं और जो हम सेवई की कोटिंग दी है वो भी भुनी हुई सेवई होती है, इसीलिए इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस एक अच्छी क्रंचीनेस आ जाए और अंदर से जो हमने चीज़ डाला है वो मेल्ट हो जाए तब तक हमें फ्राई करना है। एक तरफ जब अच्छी गोल्डन कलर आ जाएगी तब हम इसे पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी उसी तरीके से फ्राई करेंगे। यहाँ पर जो हमने पहले नगेट्स डाला था तेल में वो रेडी हो चुका है, तो इसे निकाल देते हैं। ये हल्का सा फूल भी गया है, आपको अगर नज़र आ रहा हो तो ये देखिए। और जब ये रेडी हो जाएगा हल्का सा चीज़ बाहर आने लगेगी। ये नॉर्मल है, इसे घबराइएगा नहीं। चलिए इसे निकाल देते हैं और बाकी बचे हुए नगेट्स को इसी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे।
चाहे तो आप ये नगेट्स को इस तरह के स्माइल शेप में भी रेडी कर सकते हैं। सारी नगेट्स हमारी फ्राई होकर रेडी हो गया है। चलिए इसकी क्रिस्पीनेस दिखाती हूँ और इसे तोड़ करके दिखाती हूँ ये कैसे लग रहा है। इन नगेट्स को आप टमाटो केचप या फिर हरी चटनी या फिर रेड चिली सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आप इन नगेट्स को किसी भी पार्टी, फ़ंक्शन, इवनिंग स्नैक या फिर आजकल रमज़ान चल रहा है तो आप iftar के लिए इसे प्रिपेयर कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग रेसिपी है, एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब ये नगेट को बने हुए पाँच मिनट हो चुका है, फ़ोटोशूट भी हो चुकी है, फिर भी इसकी क्रिस्पीनेस बरकरार है। ये कितनी क्रिस्पी है, आपने इसकी आवाज़ तो सुन ली होगी और अभी ये कितनी अंदर से सॉफ्ट और चीज़ी है वो भी देख लीजिए। दोस्तों, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और मेरे चैनल में अगर आप न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. Video देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।